चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष? हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी
ओम नमः शिवाय। एक चुटकी रंग और बस। जैसा कि आप सभी साधक और साध्वी जानते हैं कि होली का जो त्यौहार है वो बहुत ही नज़दीक है, तो इसी को देखते हुए मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है। हालांकि मैं आजकल बहुत कम वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी होली पर बहुत ही ज़्यादा पूजा पाठ करनी पड़ रही है और इस कारण मैं वीडियो नहीं बना पाता। लेकिन मैंने फिर भी, मेरे बहुत से साधक और साध्वी ऐसे हैं जो लाख vashikaran करने के बाद भी किसी रिज़ल्ट पे नहीं पहुंचते। वो बहुत कुछ मेहनत करते हैं, हर प्रकार से संभवतः पूरा जोर लगाते हैं, लेकिन vashikaran के कगार पे नहीं पहुंच पाते या उनका vashikaran काम नहीं करता। और उनके लिए मैंने आज एक इतना प्रचंड vashikaran totka यहाँ पे दिया है जो कि हर हाल में काम करता है। लेकिन इनको, ये जो vashikaran का totka है, इसको आपको सिर्फ एक शर्त पे ही करना है। जब आप किसी से प्रेम प्रसंग में हों या आप उसके साथ शादी करना चाहें तो ही ये प्रयोग करें, क्योंकि ये इतना असरदार है कि इसको एक बार कर दिया दोबारा करने की नौबत नहीं आएगी। और अमुक व्यक्ति या जो भी आपका, जिसको भी आप चाहते हैं, वो आपकी प्यार में इतना पागल होगा, इतना आपके पीछे मारा मारा डोलेगा कि आप ज़िंदगी भर इस vashikaran mantra का प्रयोग करेंगे या इस टोटके का प्रयोग करेंगे। तो क्या है ये totka और कैसे किया जाता है, मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ। आपको लाल रंग लेना है, क्योंकि कहते हैं लाल रंग की अपनी विशेषता होती है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, सदियों से जो लाल रंग है वो प्रेम को दर्शाता है। और आपको अगर किसी के ऊपर ऐसा vashikaran करना है जो एकदम से कारगर हो जाए, कुछ भी जिसमें दो राय की क्षमता ही ना हो, तो आपको एक चुटकी भर लाल रंग लेना है और उसके आपको सर पे ये जो लाल रंग है ये गिराना है, या आप उसके माथे पर भी लगा सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अगर कोई लड़की ये करना चाहती है तो अगर उसके डेट्स हों तो वो ये ना करे, क्योंकि अगर वो ऐसा करेगी तो शायद उसको असर ना मिले, हो सकता है ये उसके ऊपर उल्टा ही काम करे। तो इसलिए केवल वही करें जो ठीक हों और मेल या पुरुष इसे कभी भी कैसे भी इस्तेमाल कर सकता है, ये हो जाएगा। और अगर कोई शादीशुदा इसको करना चाहती है तो वो अपने उल्टे हाथ का प्रयोग करे, लेफ़्ट हैंड का। आपको करना ये है, करना ये है कि आपको सबसे पहले एक चुटकी भर रंग लेना है लाल। जब आप लाल रंग लेंगे तो उसको अपनी चुटकी में पकड़ना है आपका अंगूठा और आपकी अनामिका उंगली में, जिससे आप मांग भरते हैं उसी प्रकार उसको पकड़ना है। या फिर अगर आपके पास कोई अंगूठी हो तो आप अंगूठी में भी वो लाल रंग ले सकते हैं। और जब आप उसके पास पहुंच जाएं, जिसको भी आप प्यार करते हैं, लड़का या लड़की, औरत या कोई भी हो जिसको आप प्यार करते हैं और आप चाहते हैं कि वो भी आपके साथ आपके प्यार में सराबोर हो जाए, इस दुनिया को भूल कर उस दुनिया में आपके साथ चले, सब कुछ भूल जाए और आपके ऊपर अपनी जान निछावर कर दे, तो आपको वो जो अंगूठी है या फिर जिस तरह से आपने हाथ में पकड़ा है उससे आपको उसके सर पे वो लाल रंग गिराना है। लेकिन लाल रंग को गिराने से पहले आपको एक मंत्र है, उसको तीन बार बोलना है। और इसके बाद आपको इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं होती, बस इसके बाद एक छोटी सी प्रक्रिया है, आपको ये रंग गिराना है, मंत्र बोलना है और उसके बाद आपको एक दिया जलाना है। तो सबसे पहले मैं आपको मंत्र बता देता हूँ कि आपको कौन सा मंत्र बोलना है। आप इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं, अगर आप बोलना नहीं चाहते तो अपने मन में भी इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। ध्यान रहे, जब आप इस मंत्र को बोलें तो आपकी नज़रें उस व्यक्ति के ऊपर होनी चाहिए और पूर्णतः एकाग्रता के साथ। हालांकि होली में इतना समय नहीं होता कि आप एकाग्रता से उसके ऊपर ध्यान लगा सकें, लेकिन फिर भी कोशिश करिए कि उसकी तरफ देखते हुए बोलें। मंत्र ध्यान से सुनें। ओम री री आकर्षाय वश्यम नमो स्वाहा। मैं एक बार फिर से दोहरा देता हूँ, आप ज़रा ध्यान से सुनिएगा। ओम री री आकर्षाय वश्यम नमो स्वाहा। इस मंत्र को मात्र आपको तीन बार बोलना है। तीन बार बोलने के बाद सीधे से आपको अपने घर में आके दिया जलाना है। दिए में कोई भी तेल डाल सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस आपको दिया जलाना है। अगर आपने इतना कर दिया तो इस संसार में उस व्यक्ति को आपका होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि ये बहुत ही प्रचंड है और ये होली पर ही होता है। और मैं आपको बता देता हूँ कि होली, दिवाली, दशहरा, इन सब जो त्यौहार होते हैं, इन पर अगर कोई क्रिया की जाए तो उसका सौ गुना ज़्यादा असर पड़ता है। और मेरी पूरी आशा है कि आपको अच्छी तरह से ये समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में नहीं आया तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, और कृपया वाहियात क्वेश्चन ना करें कि सीधे आके हमें दिया ही जलाना है या, क्योंकि मैंने देखा है कि हद से ज़्यादा लोग ऐसे कमेंट करते हैं जिनका कोई मतलब ही नहीं बनता।
और मैंने इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप व्हाट्सएप पर मुझे रिप्लाई कर सकते हैं और मैं बहुत बिज़ी होता हूँ, इसलिए आपको शायद रिप्लाई में थोड़ा वेट करना पड़े, इंतज़ार करना पड़े, लेकिन मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा, आप थोड़ा सब्र रखिए। और मेरे द्वारा दी गए जो प्रयोग होते हैं वो सौ प्रतिशत काम करते हैं, इसमें दो राय की कोई बात नहीं है। हो सकता है आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़े। याद रखिएगा, हर इंसान का भाग्य अलग होता है, हर इंसान का भाग्य अलग तरीके से लिखा जाता है। हमारा काम होता है पचास परसेंट। ये तंत्र मंत्र से आप कोई भी काम करते हैं ये पचास प्रतिशत ही होता है, सौ प्रतिशत कुछ भी नहीं होता, ना कोई कर सकता है। पचास प्रतिशत उस ऊपर वाले की मर्ज़ी से होता है। अगर उस ऊपर वाले ने सोच लिया है कि आपको अमुक व्यक्ति मिलेगा तो वो मिलकर ही रहेगा। हो सकता है आपको इस प्रयोग से मिल जाए या किसी भी बहाने से मिल जाए, और अगर उसने सोच लिया या उसने लिखा है नहीं मिलेगा तो आप पूरी दुनिया को इकट्ठा कर दीजिए, फिर भी वो आपको नहीं मिलेगा। इसलिए कभी भी आप सूझबूझ के साथ अपना ये प्रयोग है इसको आजमाइए। किसी के लिए इतना पागल ना हो जाइए कि उसके बिना आपको दुनिया अधूरी लगे। और बाकी मैं आपको प्रयोग देता रहता हूँ समय समय पे, और बहुत से लोगों के काम बन चुके हैं और काम बनते भी हैं, और जिनके नहीं बनते उनको थोड़ा सब्र करना है, क्योंकि सब्र का फल मीठा होता है। और मैं जानता हूँ बहुत से लोग मेरे से नाराज़ हैं क्योंकि मैं उनको रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि समय के अनुसार मैं उनको रिप्लाई करूँगा। मेरे पास एक दिन के कम से कम भी दस हज़ार व्हाट्सएप मैसेजेस आते हैं और उनका रिप्लाई कर पाना बहुत मुश्किल होता है। तो आप ऐसे ही मेरी वीडियोस को देखते रहिएगा, और अंत में इतना ही कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और यदि कोई प्रश्न हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। ओम नमः शिवाय।